Hello viewers, Zaika India का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Dubai Special khajur Burfi की रेसिपी, जिसे khajur pak भी कहा जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। खजूर बर्फ़ी बनाने के लिए हमने 500 ग्राम खजूर ली है और खजूर के सारे बीज हमने निकाल लिए हैं और इसे हम मिक्सी जार में पीस लेंगे। साथ ही में हमने यहाँ पर कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, जैसे कि 50 ग्राम काजू, जिसे हमने छोटे टुकड़ों में काट लिया है, और ली है 50 ग्राम बादाम, इसे भी हमने छोटे टुकड़ों में काट लिया है। 25 ग्राम पिस्ता लिए हैं, इसे भी हमने काट लिया है, और 2 टेबलस्पून खसखस। ड्राई फ्रूट्स की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब एक पैन में ऐड करेंगे खसखस और इसे लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पर रोस्ट करेंगे। देखिए, खसखस को हम ड्राई रोस्ट कर रहे हैं। तो हमने इसे लो फ्लेम पर 2 मिनट के लिए अच्छे से रोस्ट कर लिया है। अब हम इसे पैन में से निकाल लेंगे। अब उसी पैन में हम ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून देसी घी और घी को मेल्ट होने देंगे। घी मेल्ट होने के बाद हमने जो ड्राई फ्रूट्स लिए हैं वो इसमें ऐड कर देंगे। बादाम, काजू और पिस्ते, और लगातार चलाते हुए इन्हें भी हम लो फ्लेम पर 2 मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे। इस khajur pak के बहुत से फ़ायदे हैं। इन सर्दी के मौसम में आप इसे बच्चों के लिए बनाइएगा, वो बहुत ही शौक़ से खाएंगे। ये बहुत ही पौष्टिक है और शुगर फ्री है और ये खजूर बर्फ़ी प्रोटीन और आयरन से भरपूर है। तो हमने लगातार चलाते हुए सारे ड्राई फ्रूट्स को घी में लो फ्लेम पर 2 मिनट के लिए अच्छे से रोस्ट कर लिया। अब हम इनको पैन में से निकाल लेंगे। तो हमने पैन में से सारे ड्राई फ्रूट्स निकाल लिए हैं। इसमें हम 1 टेबलस्पून देसी घी और ऐड कर देंगे और घी को मेल्ट होने देंगे। घी मेल्ट होने के बाद हमने जो 500 ग्राम खजूर ली है, जिसे हमने मिक्सी जार में ग्राइंड कर लिया है, उसे इसमें ऐड कर देंगे। आप देख सकते हैं कि पीसने के बाद खजूर थोड़ी सी स्टिकी होने लगी है। अब इसे लगातार चलाते हुए हम लो फ्लेम पर भूनेंगे।
आप देख सकते हैं कि अभी ये थोड़ी स्टिकी है, लेकिन हम इसे जितना भूनेंगे उतनी ये सॉफ्ट होती जाएगी। तो हमने लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पर 3 से 4 मिनट तक खजूर को घी में भून लिया है। आप देख सकते हैं कि ये थोड़ी सॉफ्ट हो चुकी है। और इस मिठाई को बनाने में हमने सिर्फ 2 टेबलस्पून घी का इस्तेमाल किया है, यानी कि कम घी में बनने वाली मिठाइयों में से एक मिठाई है। और हमने जो खसखस रोस्ट करके रखी है उसकी आधी क्वांटिटी हमने ऐड कर दी, आधी क्वांटिटी हम गार्निशिंग के लिए रखेंगे। साथ ही में हमने जो ड्राई फ्रूट्स रोस्ट करके रखे हैं वो सारे इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे रूम टेम्परेचर पर हल्का ठंडा कर लेंगे, यानी कि हमें इसे पूरी तरह ठंडा नहीं करना। तो हमने इसे रूम टेम्परेचर पर थोड़ा ठंडा कर लिया है और अभी ये मिक्सचर हल्का गर्म है। अगर आप बर्फ़ी ना बनाना चाहें तो इस तरह से हाथों पर थोड़ा सा घी लगाकर थोड़ा सा पोर्शन लेकर इसका लड्डू बना सकते हैं। तो हमने इसका एक लड्डू बना लिया। अब हमने जो खसखस की आधी क्वांटिटी बचा कर रखी है उसमें से थोड़ी सी खसखस हम लड्डू पर अच्छे से कोट कर लेंगे। तो इस तरह से आप खजूर और ड्राई फ्रूट्स के लड्डू भी बना सकते हैं। और बाकी के मिक्सचर में से हम इसकी बर्फ़ी बनाएंगे। बर्फ़ी बनाने के लिए हम इस मिक्सचर को 2 इक्वल पार्ट में डिवाइड कर लेंगे और इस तरह हम इसे रोल कर लेंगे। तो इस तरह से हमने इसे 2 इक्वल पार्ट में डिवाइड करके रोल कर लिया है। और इसे हाथों से रोल करने के बाद हम रोलिंग सरफेस पर खसखस और थोड़े से पिस्ता ऐड कर देंगे और इसे गार्निश करेंगे। देखिए यहाँ पर पिस्ता बिल्कुल ऑप्शनल है, आप सिर्फ खसखस का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और इस तरह हम इसे रोल करते रहेंगे ताकि ये इस पर अच्छे से कोट हो जाए। और इन रोल को हम बटर पेपर से कवर करेंगे। देखिए आप यहाँ पर बटर पेपर की जगह फॉइल पेपर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। बस इसे थोड़ा टाइटली रोल करेंगे।
और इसकी किनारियों को सील करके इसे 2 घंटों के लिए फ्रीज़ में रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तो हमने इसे बटर पेपर से रोल करने के बाद 2 घंटों के लिए फ्रीज़ में रख दिया था ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। अब मैं आपको इसे खोल कर दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं कि फ्रीज़ में रखने के बाद ये अच्छे से सेट हो चुका है। अब इसे बर्फ़ी का शेप देने के लिए किसी शार्प नाइफ़ की मदद से आधा या फिर पौना इंच की दूरी पर कट लगा लेंगे। तो हमारी Dubai Special khajur Burfi बनकर तैयार है। इसे किसी एयर टाइट कंटेनर में रख के आप 2 महीने तक स्टोर भी कर सकते हो। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं।